मोहन लाफ्ट यानिके मोहन हसा लाफ्ट का अर्थ है हसा यहां लाफ्ट शब्द वर्ब है कौन हसा? मोहन हसा मोहन एक प्रॉपर नाउन है लाफ्ट वर्ब है यहां मोहन करता है और लाफ्ट कारिय है Mohan finished his work quickly यानि के Mohan ने जल्द अपना काम खतम किया Finished यानि के खतम His यानि के अपना Work यानि के काम Quickly यानि के जल्द यहां Mohan एक प्रॉपर नाउन है Work शब्द common नाउन है Quickly शब्द adjective है Adjective के विशे को बाद में देखेंगे यहां finished शब्द वर्ब है यहां Mohan करता है और finished कारिय है The rabbit kept hopping around the garden खरगोश बाग में फुदकता रहा Rabbit यानि के खरगोश Kept hopping यानि के फुदकता रहा Garden यानि के बाग यहां rabbit करता है और hopping कारिय है अब हम देखेंगे to be verb To be verb एक बुनियादी verb form है यह बहुत महत्वपूर्ण है हम पहले ही I, He, She, It, You, We, They शब्दों के बारे में जान चुके हैं आए यानि के मैं यानि यानि के प शी यानि के व इत यानि के व यू यानि के तुम We यानि के हम They यानि के वे I am He, she, it is You, we, they Are I होने से am शब्द प्रयोग करते हैं He, she, it शब्द होने से is प्रयोग करते हैं You, we, they शब्द होने से are शब्द प्रयोग करते हैं कुछ उधारन देखते हैं I am a student मैं चात्र हूँ He is a student वा एक चात्र है She is a student वा एक चात्र है It is a cat वा एक बिल्ली है You are a student तुम चात्र हो We are students हम चात्र है They are students वे चात्र है English में इन्हें फर्स्ट परसन, सेकंड परसन, थर्ड परसन कहते हैं I, we शब्द फर्स्ट परसन है You शब्द फर्स्ट परसन है He, she, it ये शब्द फर्स्ट परसन है I, फर्स्ट परसन, सिंग्युलर है We, फर्स्ट परसन, प्लूरल है You शब्द फर्सन, सिंग्युलर या प्लूरल होते हैं He, she, it ये शब्द फर्ड परसन, सिंग्युलर है They शब्द फर्ड परसन, प्लूरल है I होने से am शब्द का प्रयोग होता है I am a student He, she, it इन तीन शब्द होने से is का प्रयोग होता है He is a student She is a student It is a cat You, we, they इन शब्दों के होने से आर का प्रयोग होता है We are students You are a student They are students कुछ उधारन देखते है Mohan is a singer Mohan एक गायक है Mohan proper noun है Is, verb है Singer, common noun है Mohan कौन है? Mohan एक गायक है Usha is a dancer Usha एक नर्तिका है Usha proper noun है Is, verb है Dancer, common noun है Usha कौन है? Usha एक नर्तिका है Ram is a rich person Ram एक अमीर व्यक्ती है Ram proper noun है Person, common noun है Person, common noun है Rich शब्द, adjective है Is, verb है A, article है Is, इस वाक्य में स्थिती को दर्शाया गया है Ram कौन है? Ram एक अमीर व्यक्ती है Ram एक एक लेखक है Ram एक लेखक है Ram एक लेखक है Is, verb है Writer, common noun है इस वाक्य में स्थिती को दर्शाया गया है Ram एक लेखक है अगला उधारन Kamal is writing a letter Kamal एक पत्र लिख रहा है Kamal proper noun है Is, writing का अर्थ है लिख रहा है Letter का अर्थ है पत्र इस वाक्य में कार्य को दर्शाया गया है लिखना शब्द कार्य है Kamal क्या कर रहा है Kamal एक पत्र लिख रहा है Ravi is a writer इस वाक्य में बताया गया है की Ravi कौन है Kamal is writing a letter इस वाक्य में बताया गया है की Kamal क्या कर रहा है आशा है की अब तक के उधारन आप समझ गये होंगे अभी निम्न आने वाले वाक्यों में आप पहचानिये कौन से कार्य को दर्शाते हैं और कौन से स्थिति को दर्शाते हैं राम मेट राजू प्रबू प्रॉपर नाउन है इस वाक्य में राम के कार्य को दर्शाया गया है प्रभू is a poet प्रभू एक कवी है प्रभू कौन है? प्रभू एक कवी है इस वाक्य में प्रभू की स्थिति को दर्शाया गया है प्रभू प्रॉपर नाउन है इस वर्ब है पोईट कॉमन नाउन है